This game involves an elements of financial risk and may be addictive. Please play responsible at your own risk.
Hello everyone, कैसे हैं आप? अच्छे हैं, अच्छे बने रहिए। दोस्तों Sure Cricket Prediction में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों आज हम आप लोगों के लिए वीडियो लाए हैं IPL 2022 के मैच नंबर 29 का। दोस्तों यहाँ मैच चेन्नई वर्सेस गुजरात टाइटन के बीच खेला जाएगा। दोस्तों यहाँ बहुत सुपर मुकाबला होने वाला है क्योंकि गुजरात टाइटन बहुत ज़्यादा फॉर्म में है और वही शुरुआत की है जीत की अभी हाल ही में चेन्नई ने। तो चार मैच बैक टू बैक हारने के बाद पांचवी मैच जीता है और उसका कॉन्फिडेंट नजर आएगा चेन्नई में। तो ये मैच चेन्नई जीतेगी या गुजरात, जानने के लिए पूरा वीडियो देखिए। तो उससे पहले दोस्तों आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, साथ में आप चैनल को Telegram channel को ज्वाइन कर लीजिए। Telegram channel की लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दी है। दोस्तों बिना देर करे आप Telegram channel ज्वाइन कर लीजिए, क्योंकि Telegram चैनल पर प्रत्येक मैच की अपडेट आपको विथ सेशन के साथ आपको मिलती है।
तो चलिए दोस्तों अब मैच नंबर 29 CSK versus Gujarat Titans. सबसे पहले दोस्तों यहाँ पे टाइम और डेट की बात करते हैं। दोस्तों टाइम की बात करें तो दोस्तों भारतीय समय अनुसार शाम साढ़े सात बजे स्टार्ट होगा और डेट की बात करें तो दोस्तों सेवनटीन अप्रैल को इस मैच को खेला जाएगा। अब दोस्तों वेन्यू की बात करें तो दोस्तों एमसीए ग्राउंड में इस मैच को खेला जाएगा। अब दोस्तों टॉस की बात करें तो दोस्तों हमारी प्रेडिक्शन के अकॉर्डिंग दोस्तों सीएसके इस टॉस को विन कर सकता है। जी हाँ दोस्तों, लेकिन दोस्तों अगर इसके बाद भी अगर कुछ चेंजेस होता है तो दोस्तों मैं आपको टेलीग्राम पे अपडेट कर दूंगा। तो चलिए दोस्तों अब यहाँ पे दोस्तों एमसीए की जो पिच है एमसीए ग्राउंड की, तो दोस्तों उसका पिच कंपैरिजन करते हैं। तो दोस्तों IPL 2022 में टोटल पाँच मैच खेले गए इस पिच पर, जिसमें बैटिंग फर्स्ट करने वाली टीम ने दोस्तों यहाँ पे तीन मैच जीते हैं एंड बैटिंग सेकंड करने वाली टीम ने यहाँ पे दोस्तों दो मैच जीते हैं। दोस्तों यही एक ऐसी पिच थी जहाँ पे सबसे पहले डिफेंड हुआ था। तो दोस्तों ये जो पिच है जो यहाँ पे जो फर्स्ट के दो मैच हुए थे वो दोस्तों यहाँ पे डिफेंड हुए थे। तो दोस्तों उसके बाद यहाँ पे जितने भी मैचेस हुए वो तीन मैचेस कंटिन्यू यहाँ पे चेस हुए हैं। तो दोस्तों अब यहाँ पे एवरेज अगर फर्स्ट इनिंग स्कोर की बात की जाए तो दोस्तों इस पिच का जो एवरेज फर्स्ट इनिंग स्कोर है वो है 168 का। दोस्तों अभी यहाँ पे हमने अभी हमने यहाँ पे नोटिस किया है कि यहाँ पे जो लास्ट के तीन मैच हुए दोस्तों वो इतनी आसानी से चेस हुए, मतलब दोस्तों वहाँ पे उस मैच में कोई कलर ही नहीं आया, बिल्कुल मतलब स्ट्रेट हो गए। मतलब दोस्तों यहाँ पे जो भी सेकंड बैट करना है लास्ट के तीन मैच में दोस्तों वो आसानी से विन कर चुका है। तो दोस्तों हमारी प्रेडिक्शन के अकॉर्डिंग दोस्तों इस बार इस पिच पे जो मैच है वो दोस्तों यहाँ पे डिफेंड हो सकता है, क्योंकि दोस्तों यहाँ पे गुजरात टाइटंस है दोस्तों जो डिफेंड के लिए जानी जाती है। तो दोस्तों अब यहाँ पे गुजरात टाइटंस दोस्तों यहाँ पे एमसी ग्राउंड में दोस्तों जो मैच हुआ था गुजरात टाइटंस ने डिफेंड करा था। तो दोस्तों यहाँ पे एक बहुत बड़ा बेनिफिट मिलने वाला है, जबकि दोस्तों सीएसके को एक सबसे बड़ा डिसएडवांटेज होने वाला है कि दोस्तों उन्होंने इस पिच पे एक भी मैच नहीं खेला है अभी तक, जबकि गुजरात टाइटंस ने यहाँ पे मैच डिफेंड करा हुआ है। अब दोस्तों यहाँ पे की पॉइंट्स की बात करते हैं तो दोस्तों यहाँ पे फास्ट बॉलर को काफ़ी हेल्प मिल रही है, मतलब सीधा सीधा दोस्तों यहाँ पे दोस्तों ओनली फास्ट बॉलर को हेल्प मिलती है। तो दोस्तों यहाँ पे सीधा सीधा बेनिफिट जो है गुजरात टाइटंस को मिलता दिख रहा है, क्योंकि दोस्तों सीएसके का सबसे जो बिग वीक पॉइंट यही रहा है कि उनकी बॉलिंग। दोस्तों अभी हमने देखा था सीएसके वर्सेस आरसीबी का जो मैच हुआ था, तो दोस्तों वहाँ पे आरसीबी सीएसके ने भले दोस्तों वो मैच जीत लिया हो, लेकिन दोस्तों आरसीबी बहुत करीब आके उस मैच को हारी है। मतलब दोस्तों अगर आरसीबी का एक आधा प्लेयर, अगर बड़ा प्लेयर अगर वहाँ पे रन बना देता तो दोस्तों आरसीबी आसानी से उस मैच को जीत जाता। लेकिन दोस्तों यहाँ पे कहते हैं जब सीएसके की जो बॉलिंग है वो दोस्तों काफ़ी वीक पॉइंट है और दोस्तों इस पिच पे ओनली फास्ट बॉलर को हेल्प मिलती है थोड़ी बहुत, तो दोस्तों वो भी गुजरात टाइटंस को सीधा सीधा इसका बेनिफिट दिख रहा है। और दोस्तों गुजरात टाइटंस यहाँ पे डिफेंड कर सकती है अगर यहाँ पे बैट फर्स्ट करने आती है। दोस्तों बॉलिंग बैटिंग इसकी दोनों स्ट्रॉन्ग है गुजरात टाइटंस की। अब दोस्तों वही बात करें सीएसके की, तो दोस्तों सीएसके की बैटिंग स्ट्रॉन्ग है, लेकिन बॉलिंग बॉलिंग दोस्तों आपने खुद देखी है यहाँ पे सीएसके की बॉलिंग काफ़ी वीक है। दोस्तों अगर मान लीजिए दोस्तों यहाँ पे मान लीजिए अगर सीएसके यहाँ पे वन आ, मतलब यहाँ पे दोस्तों अगर 170 180 स्कोर अगर बनाती है तो दोस्तों वो आसानी से चेस हो जाएगा, क्योंकि दोस्तों इनका मेन वीक पॉइंट है बॉलिंग। अब दोस्तों यहाँ पे जो टॉस है इस पिच पर दोस्तों ओनली इस पिच पर टॉस यहाँ पे मेन फैक्टर नहीं रहने वाला है, क्योंकि दोस्तों मैंने आपको बताया कि यहाँ पे दो मैच चेस हुए, बाकी के तीन मैच यहाँ पे सॉरी यहाँ के शुरू के जो दो मैच है वो डिफेंड हुए, लास्ट के तीन मैच यहाँ पे चेस हुए। तो दोस्तों मैं कह सकता हूँ यहाँ पे टॉस मेन फैक्टर नहीं रहने वाला है। दोस्तों यहाँ पे सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ है अगर गुजरात टाइटंस, क्योंकि दोस्तों मैं टॉस का आपको इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि दोस्तों अगर यहाँ पे मान लीजिए गुजरात टाइटंस अगर टॉस जीतता है तो दोस्तों वो डिफेंड के लिए जाएगा, और दोस्तों यहाँ पे मान लीजिए अगर सीएसके अगर टॉस जीतता है तो दोस्तों वो चेस के लिए जाएगा, क्योंकि दोस्तों गुजरात डिफेंड के लिए इसलिए जाएगा क्योंकि उसकी बॉलिंग मजबूत है, और दोस्तों सीएसके चेस के लिए इसलिए जाएगा क्योंकि उसकी बैटिंग मजबूत है। तो दोस्तों इसलिए मैंने आपको बताया यहाँ पे टॉस मेन फैक्टर नहीं रहने वाला है। तो दोस्तों इस पिच पे दोस्तों हमने आपको बताया है कि दो मैच चेस हुए हैं और तीन मैच, दो मैच डिपेंड और तीन मैच चेस हुए हैं। तो दोस्तों कह सकते हैं इस बार 99% प्रोबेबिलिटी है कि दोस्तों यहाँ पे जो मैच है वो डिफेंड हो सकता है। तो दोस्तों हम ऐसी एनालिसिस टेलीग्राम चैनल पे भी बताते हैं और मैच प्रेडिक्शन आपको देते हैं और बिल्कुल ट्रेडिंग के साथ फ्री ऑफ कॉस्ट करवाते हैं। तो आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि प्लीज़ आप हमारा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लीजिए। अब दोस्तों यहाँ पे Playing XI का बात करते हैं, फुल कंपेरिजन करते हैं Playing XI का। तो चलिए दोस्तों अब यहाँ पे Playing XI का फुल कंपैरिजन करते हैं। दोस्तों सबसे पहले बात करें ऋतुराज गायकवाड़ वर्सेस शुभमन गिल की, तो दोस्तों यहाँ पे ऋतुराज गायकवाड़ बिल्कुल आउट ऑफ फॉर्म है। दोस्तों मैंने आपको जब आईपीएल चालू हुआ था उससे पहले आपको जब मैंने फुल कंपैरिजन करा था हर प्लेयर का, तब आपको पहले बता दिया था कि दोस्तों यहाँ पे ऋतुराज गायकवाड़ इस सीजन में रन नहीं मारेंगे। दोस्तों यहाँ शुभमन गिल की बात करें तो दोस्तों इनका रिसेंट परफॉर्मेंस आप देख लीजिएगा, काफ़ी अच्छा है। इनका जो एवरेज है यहाँ पे 50 प्लस का है। दोस्तों ये पिछले मैच में भी एक कैच हो गया था, उसके चलते आउट हुए थे, वो भी दोस्तों कैच कह सकते हैं जो सिर्फ एक हाथ में जो कहते हैं फंस जाता है वो वाला कैच था, वरना दोस्तों ये रन बनाते। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे बात करते हैं रॉबिन उथप्पा। दोस्तों इनका रिसेंट परफॉर्मेंस काफ़ी अच्छा चल रहा है। इसके अगर कंपैरिजन की बात करें मैथ्यू वेड से, तो दोस्तों मैथ्यू वेड का फॉर्म बिल्कुल भी नहीं है। अभी दोस्तों यहाँ पे हमने लास्ट मैच की बात करी थी तो दोस्तों मैथ्यू वेड काफ़ी अच्छे रन बना रहे थे राजस्थान रॉयल्स के अकॉर्डिंग, लेकिन दोस्तों यहाँ पे रन आउट हो चुके थे। दोस्तों इन्होंने फर्स्ट ओवर में ही तीन चौके मारे थे। तो दोस्तों कह सकते हैं कि ये भी फॉर्म में वापसी कर रहे हैं। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे बात करते हैं मोइन अली और साई सुदर्शन, दोनों लेफ्ट हैंड बैट्समैन है। दोस्तों मोइन अली की बात करें तो दोस्तों इनका बेनिफिट यह है कि दोस्तों ये कब भी चल सकते हैं, क्योंकि दोस्तों इनका ऐसा है कि दोस्तों ये जब भी चलेंगे तो दोस्तों यहाँ पे ये बॉल कम और रन ज़्यादा बनाते हैं। दोस्तों वहीं साई सुदर्शन की बात करें तो दोस्तों यहाँ पे जो इतने जितने इनको मौके मिले हैं तो दोस्तों इनका बॉल और बैट के जैसे मान लीजिए दोस्तों अगर ये 25 रन बनाते हैं तो दोस्तों उसका बॉल का जो डिफरेंस है वो 20 या 80 के समथिंग रहता है। मतलब दोस्तों इनका मतलब जो एवरेज है, मतलब दोस्तों अगर यहाँ पे मान लीजिए अगर ज़्यादा रन बना देती है सीएसके तो दोस्तों इनका जो यहाँ पे मेन रोल है दोस्तों ये इन्हें पीछे शिफ्ट कर सकते हैं। अब दोस्तों यहाँ पे बात करें अंबाती रायडू अंबाती रायडू तो दोस्तों अंबाती रायडू का भी ये आईपीएल काफ़ी अच्छा नहीं गया है, क्योंकि दोस्तों इन्होंने भी मतलब देखा जाए तो इनकी बैटिंग आई, लेकिन दोस्तों इन्होंने बैट से कोई अच्छा परफॉर्मेंस नहीं किया है। वहीं दोस्तों बात करते हैं शिवम दुबे की, तो दोस्तों ये सबसे की प्लेयर होने वाले हैं और दोस्तों सीएसके मोइन अली की जगह इन्हें भेज सकती है आगे। अब दोस्तों बात करते हैं रविंद्र जडेजा, एम एस धोनी। तो दोस्तों यहाँ पे अभी हमने देखा सीएसके अगर ये अगर दोस्तों टिक जाते हैं बैट्समैन, दोस्तों यहाँ पे हमको लग रहा है ऋतुराज गायकवाड़ काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस कर सकते हैं इस पिच पर। तो दोस्तों यहाँ पे ऋतुराज गायकवाड़ लग रहा है, लेकिन दोस्तों यहाँ पे रविंद्र जडेजा और एम एस धोनी की बात करें तो दोस्तों लग नहीं रहा है इनकी बैटिंग यहाँ पे आने वाली है। उसके बाद दोस्तों बात करते हैं हार्दिक पंड्या। तो दोस्तों हार्दिक पंड्या को भी पिछले मैच में हमने देखा राजस्थान रॉयल्स में चोट लग गई थी, तो उसके अकॉर्डिंग दोस्तों 90% चांसेस है कि ये खेलेंगे, लेकिन दोस्तों 10% अभी हमारे पास कोई अपडेट नहीं आई कि पर कि मतलब ये कंफर्म मैच खेलेंगे या नहीं। दोस्तों अगर ये मैच नहीं खेलते तो दोस्तों यहाँ पे रा, राशिद खान कैप्टन रहने वाले हैं। उसका दोस्तों यहाँ पे बात करते हैं अभिनव मनोहर की, तो दोस्तों कहते हैं राजस्थान रॉयल्स की जो बॉलिंग है वो सबसे मतलब इस आईपीएल में सबसे मतलब अगर किसी की बॉलिंग अच्छी है तो वो राजस्थान रॉयल्स की। लेकिन दोस्तों यहाँ पे अभिनव अभिनव मनोहर ने दोस्तों राजस्थान रॉयल्स के अकॉर्डिंग काफ़ी अच्छे रन बनाए, तो दोस्तों काफ़ी अच्छे फॉर्म में वो दोस्तों इन्होंने युजवेंद्र चहल पे भी काफ़ी अच्छे सिक्स मारे, तो दोस्तों कह सकते हैं ये भी काफ़ी अच्छे प्लेयर रहने वाले हैं। उसका दोस्तों बात करें डेविड मिलर, तो दोस्तों बिल्कुल भी फॉर्म में नहीं है, तो दोस्तों डेविड मिलर की जगह दोस्तों ये जो अफगानिस्तान के जो विकेट कीपर है दोस्तों उनको रिप्लेस कर सकते हैं, लेकिन दोस्तों अभी हमारे पास कोई कंफर्म अपडेट नहीं आई है। उसका दोस्तों राहुल तेवतिया काफ़ी अच्छा ऑलराउंडर है और दोस्तों मुझे जहाँ तक लग रहा है दोस्तों ये राहुल तेवतिया को दोस्तों साई सुदर्शन की जगह आगे यहाँ पे बैटिंग करने के लिए भेज सकते हैं। दोस्तों उसका बॉलिंग की अगर कंपेरिजन की बात करें तो दोस्तों मुकेश चौधरी और दोस्तों अगर मोहम्मद शमी की बात करें तो दोस्तों मुकेश चौधरी के पास वो स्पीड नहीं है जो मोहम्मद शमी के पास है। उसका दोस्तों एम थिक्साना की बात करें और दोस्तों राशिद खान की बात करें तो दोस्तों एम थिक्साना भी रिसेंट के दो मैच में काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस किया है, लेकिन दोस्तों राशिद खान की बात करें तो दोस्तों इनका रिसेंट परफॉर्मेंस काफ़ी अच्छा रहा है। दोस्तों यहाँ पे क्रिस जॉर्डन की बात करें और लुक फॉर्ग्यूसन की बात करें तो दोस्तों लुक फॉर्ग्यूसन मैंने आपको बताया था यहाँ पे फास्ट बॉलर को हेल्प मिलने वाली है, तो दोस्तों सीधा सीधा बेनिफिट यहाँ पे गुजरात टाइटंस के बॉलर को मिलने वाला है, क्योंकि दोस्तों मोहम्मद शमी और दोस्तों ल्यूक फॉर्ग्यूसन दोस्तों काफ़ी अच्छे मतलब फास्ट बॉलर है, तो दोस्तों इनको काफ़ी हेल्प मिलने वाली है। वहीं दोस्तों बात करें डेन ब्रावो क्रिस जॉर्डन, तो दोस्तों इनकी जो स्पीड है वो नॉर्मल है, मतलब कह सकते हैं सीधा सीधा बेनिफिट यहाँ पे गुजरात टाइटंस को मिल रहा है बैटिंग में भी और बॉलिंग में भी। यहाँ पे सिर्फ दोस्तों अगर बात करें चेन्नई सुपर किंग्स की तो दोस्तों यहाँ पे ऋतुराज गायकवाड़ ऋतुराज गायकवाड़, शिवम दुबे और दोस्तों यहाँ पे मोइन अली, ये तीन चार बैट्समैन दोस्तों मेन है सीएसके के। जबकि दोस्तों गुजरात टाइटंस की बात करें तो दोस्तों इनके हर मैच में कोई ना कोई प्लेयर रन बना रहा है और मैच जिता रहा है। जबकि दोस्तों सीएसके सी पर रॉबिन उथप्पा और दोस्तों शिवम दुबे पे डिपेंड कर रही है। जबकि दोस्तों इनकी अगर बात करें तो शुभमन शुभमन गिल, साई सुदर्शन, हार्दिक पंड्या, अभिनव मनोहर, डेविड मिलर, राहुल टी टेवाटिया, राशिद खान, दोस्तों ये काफ़ी अच्छे प्लेयर और काफ़ी अच्छे मैच जिता के दे रहे हैं। वहीं बॉलिंग में भी दोस्तों लुक फॉर्गुसन और मोहम्मद शमी दोस्तों डिफेंड करने में इनकी काफ़ी हेल्प कर रहे हैं। तो चलिए दोस्तों हम यहाँ पे मैच विनर की बात करते हैं। तो दोस्तों हमारी प्रेडिक्शन और एनालिसिस के हिसाब से दोस्तों गुजरात टाइटंस इस मैच को विन कर सकता है। जी हाँ दोस्तों, हमारी प्रेडिक्शन और एनालिसिस के हिसाब से दोस्तों गुजरात टाइटंस इस मैच को विन करेगा। तो दोस्तों ऐसे ही डीप एनालिसिस और प्रेडिक्शन के बाद दोस्तों हम आपको यहाँ पे Telegram channel पे टॉस और दोस्तों मैच देते हैं जो दो, जिसकी एक्यूरेसी दोस्तों 90% रहती है। तो दोस्तों आपसे रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ आप हमारा Telegram channel ज्वाइन कर लीजिएगा, क्योंकि दोस्तों वहाँ पर लाइफ टाइम फ्री प्रेडिक्शन मिलेगी और दोस्तों वहाँ पर पर्सनल मैसेज का ऑप्शन है जहाँ पे आपका डाउट्स क्वेरी कुछ भी हो तो दोस्तों आप मुझे दो मिनट में सॉल्व करवा सकते हो। तो दोस्तों उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आया होगा। धन्यवाद।